नमस्कार, जेसीईआरटी के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। आज की कक्षा में हम क्लास टू के मैथ्स के पाठ समय इसकी चर्चा करेंगे और समय के अंतर्गत हम आज चर्चा करने वाले हैं सुबह, दोपहर, शाम, रात और दिनों के नाम। बच्चों, हम सोकर उठते कब हैं? सुबह में। और सुबह को हम लोग इंग्लिश में क्या बोलते हैं? मॉर्निंग। उठने के बाद सुबह में हम और क्या करते हैं? तैयार होते हैं, ब्रश करते हैं, दातुन करते हैं। मुंह हाथ धो लेने के बाद, ब्रश कर लेने के बाद हम लोग क्या करते हैं? नाश्ता करते हैं। और ये नाश्ता भी कब होता है? सुबह में ही होता है। नाश्ता करने के बाद हम लोग स्कूल जाते हैं और फिर स्कूल में हम लोग पढ़ाई करते हैं। हम लोग स्कूल से कब लौटते हैं? शाम को। शाम को स्कूल से आने के बाद हम और क्या करते हैं? खेलते हैं। शाम को खेलते हैं, खेलने के बाद हम लोग घर आते हैं, फिर थोड़ा नाश्ता वगैरह करके हम लोग क्या करते हैं? पढ़ने बैठ जाते हैं। रात में फिर सो जाते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि किसमें ज्यादा समय लगेगा, पानी पीने में या खाना खाने में, पैदल स्कूल जाने में या साइकिल से स्कूल जाने में, बाल में कंघी करने में या नहाने में? आप अपना उत्तर बताइए।
आइए अब एक कविता हम गाएं, मेरे साथ साथ आप भी गाइए। सोमवार को चढ़े ट्रेन में दादा दादी हम, सोमवार को चढ़े ट्रेन में दादा दादी हम, मंगलवार को जा पहुंचे, मंगलवार को जा पहुंचे थे सबके सब दमदम। मंगलवार को जा पहुंचे थे सबके सब दमदम। बुधवार को पहुंचे दिल्ली नानी के घर हम। गुरुवार को घूमने निकले पैसे पड़ गए कम। गुरुवार को घूमने निकले पैसे पड़ गए कम। शुक्रवार को फिर पैसे लेकर फिर से निकले हम। शनिवार को सबने खाया बर्फी और चमचम। शनिवार को सबने खाया बर्फी और चमचम। रविवार को चढ़े ट्रेन में घर को लौटे हम। रविवार को चढ़े ट्रेन में घर को लौटे हम। तो क्या आप बता सकते हैं कि सप्ताह में कितने दिन हो गए? आइए गिनते हैं हम लोग। सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार और रविवार। आइए इसी को इंग्लिश में भी दोहराते हैं। Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. आज की कक्षा में हमने समय के बारे में जाना और इसके अंतर्गत हमने सीखा सुबह, दोपहर, शाम, रात और सप्ताह के दिनों के नाम। आप इसे अपनी किताब से पढ़ें और इसे हिंदी और इंग्लिश में लिखें। जैसे सुबह, शाम, दोपहर, रात, इसे हिंदी में भी लिखें और इंग्लिश में भी लिखें। इसी तरह से सप्ताह के दिनों के भी नाम हिंदी में और इंग्लिश में लिखें और अपने शिक्षक को दिखाएं। धन्यवाद।